एक बार गणीश्टी ने पृत्वी के मनुश्यों की परिक्षा लेनी चाहिए वे अपना रूप बदलकर पृत्वी पर ध्रमन करने लगे उन्होंने एक बालक का रूप बना लिया और एक हाथ में एक चम्मच में दूद ले लिया और दूसरे हाथ में एक चुक्ती चावल ले लिये और गली गली घूमने लगे और साथ में ही आवास लगाते रहे कोई मेरी खीर बना दे कोई मेरी खीर बना दे उनकी बात पर किसी ने धिहान ही नहीं दिया बलकि लोग उन पर हस रहे थे दिन लगातार एक गाउं के बाद दूसरे गाउं में इसी तरह जक्कर लगाते रहे और पुकारते रहे पर कोई खीर बनाने के लिए तयार नहीं हुआ सुबह से शाम हो गई और गणेश जी लगातार घूमते रहे तभी वहाँ पर उन्होंने एक बुढिया को देखा जो कि शाम के वक्त अपनी जोंपडी के बाहर बैठी हुई थी वहाँ से भी गणेश जी यही पुकारते हुए निकले कि कोई मेरी खीर बना दे बुढिया बहुत कोमल हिर्दे वाली स्त्री थी उसने कहा ला बेटा मैं तेरे लिए खीर बना देती हुँ गणेश जी ने उसे कहा माई अपनी घर से दूद और चावल लेने के लिए बरतन ले आओ बुढिया एक कटोरी लेकर जोंपडी के बहार आई तो गणेश जी ने कहा अपनी घर का सबसे बड़ा वाला बरतन लेकर आओ बुढिया को थोरी जुझला हट हुई पर उसने कहा चलो कोई बात नहीं बच्चे का मन रख लेती हुँ और अंदर जाकर वे अपनी घर से एक बड़ा असा पतीला ले आई गणेश जी ने चम्मच से दूद पतीले में उढ़ेलना शुरू किया तो बुढिया के आश्चर की सीमा नहीं रही उसने देखा दूद से पूरा पतीला भर गया है एक के बाद एक बरतन जोपड़ी से बाहर लाती रही और उसमें गणेश जी दूद बरते रहे इस तरह से घर के सारे बरतन दूद से लबालब भर गये भगवान गणेश ने बुढिया से कहा मैं स्नान करके आता हूँ तब तक तुम मेरी खीर बना दो और मैं वापस आकर खाऊंगा बुढिया ने पूछा मैं इतनी सारी खीर का क्या करूंगी इस पर गणपती बोले सारे गाम को दावत दे दो बुढिया ने बड़े प्यार से मन लगा कर खीर बनाई खीर की भीनी भीनी मीठी मीठी कुश्पो चारो दिशाओं में फैलने लगी खीर बनाने के बाद बुढिया हर घर में जाकर खीर खाने के लिए दावत का नियोता देने लगी लोग उस पर हस रहे थे कि बुढिया के घर में खाने के लिए दाना नहीं है और सारे गाम को खीर खाने की दावत दे रही है लोगों को कोतुहल हुआ खीर की खुश्पू से लोग खिचे चले आए लोग अब तो सारा गाउं बुडिया के घर में इखटा हो गया जब बुडिया की बहु ने दावत की बात सुनी तो वह सबसे पहले वहाँ पहुँच गई उसने खीर से भरे हुए पतीलों को जब देखा तो उसके मुँ में पानी भराया उसे बड़ी जोर की भूग भी लगी थी उसने एक कटोरी खीर मिकाली और दर्वाजे के पीछे बैट कर खाने की तयारी करने लगी इसी बीच एक छीटा नीचे जमीन पर गिर गया और गणपती जी को भोग लग गया और वो प्रसन्न हो गए अब पूरे गाउं को खाने की दावत देकर गुडिया वापस अपने घर आई तो देखा कि बालक वापस आ गया है गुडिया ने कहा बेटा खीर तयार है आओ भोग लगा लो गणपती जी बोले माई मेरा भोग तो लग गया है मेरा पेट पूरी तरह से भर गया है मैं तरप्त हूँ अब खीर को तूखा अपने परिवार को खिला अपने गाउंवालों को खिला बुडिया ने कहा ये तो बहुत ज्यादा है सबका पेट भर जाएगा तब भी खीर बच जाएगी इस बची हुई खीर का मैं क्या करूंगी इस पर गणीश जी बोले उस बची हुई खीर को रात में अपने घर के चारो कोनों में रख देना बुडिया ने ऐसा ही किया जब सारा गाउं जी भर कर खा चुका तब भी ठेर सारी खीर बच गई उसने उसके पात्रों को अपने घर के चारो कोनों में रख दिया सुबह उठकर उसने क्या देखा कि पतीलों में खीर के स्थान पर हीरे, जवारात और मोती भर गए हैं वह बहुत खुश हुई उसकी सारी दरिर्दर्ता दूर हो गई थी अवे अराम से रहने लगी उसने गणपती जी का एक भव्य मंदिर बनवाया और साथ में एक बड़ा सा तलापी बनवाया इससे उसकी प्रसिधी चारों तरफ फैलने लगी उस जगे वार्शिक मेले लगने लगे लोग गणेश जी की करपा प्राप्त करने के लिए उस स्थान पर आते, पूजा करते और मानेताएं मानने लगे गणेश जी सब की मनो कामनाओं को पूर्ण करने लगे इसलिए हे गजानन हम आप से विंती करते हैं कि जैसी तुमने बुढ़िया पर करपा की वैसे ही कहते की, सुनता की और हुंकारा भरते की सब पर किरपा करो एक जाट था और एक भाट था दोनों गहरे दोस्त थे जाट चला अपनी भेन के और भाट चला ससुराल रास्ते में कुवे की पाल पर दोनों बैट गए जाट बोला नगर बसीरा कर ले भाट बोला मैं तो अपनी सुस्राल जा रहा हूँ खूब खातिर होगी सो तू ही कर जाट कुवे की पाल पर बैट कर पानी की घंटी और चावल का दाना लेकर नगर बसीरा करने लगा और बोला नगर बसीरा जो करे सो मल धोवे पाम तादा मांडा तापसी देगी मेरी मा मा देगी मावसी देखी द्वार कवास मीठा मीठा ग्रास ब्रंदावन का वास पांच कुल्ठी छटी रास मेरा जिवरो श्री कृष्न के पास डालू पानी हो जाए घी जड से निकल जाए मेरा जी करकरा के चल पड़ा भाट की बहन ने बूरा चावल जिमा कर खूब खातिरदारी की भाट पहुँचा तो सुस्राल में आग लगी पाई आग बुजाते बुजाते राख उठाते उठाते हाथ भी काला मुभी काला और रोटी नपानी पड़ोसन आई बोली जवाई आया है उसकी भी पूँच कर लो सास बोली क्या करूँ मेरा तापड़ा भूपता चला गया पड़ोसन ने एक रोटी और छाच दी और उसने खा लिये शाम को दोनों दोस्त फिर मिले भाट बोला मेरे सुस्राल में आग लगी पाई बुझाते बुझाते हाथ भी काला मुभी काला रोटी नपानी जाट बोला मेरी तो खूब खाते हुई मैंने कही थी ने नगर बसेरा कर ले जाट बोला आब कर ले भाट बोला अब भी ना करूँ तेरी मौसी है, पता नहीं रोटी दे या न दे, मेरी तो मा है, दही की छूचली, चूर्मा की पेड़ी, धरी पावेगी, भाट ने नगर बसीरा नहीं किया, जाट फिर से नगर बसीरा करने पैट किया, नगर बसेराज सो करे, सो मलध होवे पाव, ताता मांडा तापसी, देगी मेरी मा, मा देगी मावसी, देगी दवार कवास, मीठा मीठा ग्रास, ब्रिंदा वन कावास, पाँच कुल्थी छटी रास, मेरा जिवड़ा श्री क्रिश्न के पास, डालू पानी हो जाए घी, जट स निकल जाए मेरा जी, इतना कैकर वे चल पड़ा, घर पहुंचते ही, जाट की मासी ने बहुत लार जाव गिया, भाट घर आया, तो उसकी भैंस खो गई, बाप एक लाटी धरे, एक उठावे, बुला, सुस्राल गया था तो आग लगा दी, यहां आया तो भैंस खो दी, प जाट ने पूछा क्या खबर है, भाट बोला, आते ही मेरे बाप की भैंस खो गई, उसे दिन भर से ढूंड रहा हूं, रोटियों का ठिकाना नहीं, जाट बोला, मैंने पहले ही खाता, नगर बसेरा कर ले, भाट बोला, तेरे नगर बसेरे में इतने गुण हैं, तो आप कर ले, दोनों नगर बसेरा करने बैट गए, नगर बसेरा जो करे सोमल धुवे पाम, काता माना तापसी, देगी मेरी मा, मा देगी मावसी, देगी द्वार कवास, मीठा मीठा ग्रास, ब्रिंदावन कावास, पांच कुल्ठी चटी रास, मेरा जिवड़ा श्री क्रिष्न के पास, डालू पानी हो जाए घी, जट से निकल जाए मेरा जी, उसने नगर बसेरा किया, और तो आगे चला, तो रास्ते में भैंस मिल गई, वह भैंस को लेकर घर चला गया, मा बोली, लड़के को आते ही निकाल दिया, सारा दिन हो गया भूके मरते, उसको भूक लगी होग अच्छी तरह से जिमाया, उन्होंने सारी नगरी में धिनूरा बिटवा दिया, कि हर कोई कार्तिक में और पीहर सासरे में आते जाते नगर बासरा करे कार्तिक महिने में एक बुड़िया माई तुलसी जी को सीचती थी और कहती थी हे तुलसी माता, सत की दाता, मैं तेरा बिडला सीचती हूँ, मुझे बहु दे, पीतांबर की धोती दे, मीठा मीठा गास दे, वैकुंठा में बास दे, चटक की चाल दे, पटक की मौत दे, चंदन का काठ दे, रानी सा राज दे, डाल भात का भूजन दे, ग्यारस की मौत दे, कृष्ण जी का कंधा दे, जब तुलसी माता यह सुनकर सूखने लगी, तो भगवान ने पूछा, कि तुलसी तुम क्यों सूख रही हो, तुलसी माता ने कहा, यह बुढिया रो जाती है, और यही बात कह जाती है, मैं यह सब तो पूरा कर दूँगी, लेकिन बुढिया माई से कह देना, जब बुढिया माई मर गई, सब लोग आ गए, जब माई को ले जाने लगे, तो वे किसी से भी नहीं उठी, तब भगवान एक बारे बरस के बालक के रूप में आए, बालक ने कहा, मैं कान में एक बात कहूंगा, तो बुढिया माई उठ जाए चटक की चाल ले, पटक की मौत ले, कृष्ण जी का कांधा ले, यह सुनकर बुढिया माई हलकी हो गई, भगवान ने उसे कंधा दिया, और बुढिया माई को मुक्ती मिल गई, हे तुलसी मादा, जैसे बुढिया माई को मुक्ती दी, वैसे सब को देना, पीपल पतवारी की कहानी एक समय की बात है एक गाउ में एक गूजरी रहती थी उसने अपनी बहू से कहा कल से तू दूद्दही बेच आया कर तो वे दूद्दही बेचने चल दी कार्तिक महा में सभी औरतें पीपल सीचने आती थी तो वह भी वहाँ पर बैठ गई और उनसे पूछने लगी कि तुम ये क्या कर रही हो तो उन में से एक औरत बोली हम तो पीपल की पतवारी सीच रहे हैं तो बहु ने पूछा इससे क्या होता है तो औरतों ने जवाब दिया कि इसको करने से अन्यधन मिलता है बरसों का बिछडा हुआ पती मिलता है उस गूजरी ने कहा अच्छा ऐसा है उसने मन ही मन सोचा तुम सब तो पानी से सीच रहे हो मैं पीपल को रोज दूद दही से सीचूंगी उसकी सास रोज कहती कि जा दूद दही बेच करा और लाकर मुझे पैसे दे देना तो उसने कहा जब कार्तिक का महीना पूरा हो जाएगा तब एक साथ लाकर दे दूँगी कार्तिक का महीना पूरा हो गया पूंड माशी के दिन गूजری पीपल बथवारी के पास धरना दे कर बैठ गई पीपल महाराज ने पूछा तू यहां क्यों बैठी हैरी तो उस ने कहा आज पूर्ण माशी है कार्तिक मास का अंतिम दिन मेरी सास दूदधही का हिसाब मांगेगी लेकिन मैंने तो पूरे महा दूदधही तुम पर चड़ा दिया है अब मैं घर जाओंगी तो माता जी को हिसाब कैसे दे पाऊंगी पीपल ने कहा अच्छा मेरे पास पैसे तो नहीं है ये पत्थर डंडे और पान के पत्ते पड़े हुए हैं ये सब ले जा और गुल्लक में रख देना बहु ने ऐसा ही किया और जब सास ने पोछा हिसाब कर लाई तो गूजरी ने कहा हाँ हिसाब कर लाई मात जी और मैंने पैसे गुल्लक में रख दिये हैं तब सास ने गुल्लक खोल कर देखी तो सास देखती रह गई उसमें हीरे मोती जगमागा रहे थे पत्तर डंडे और पत्तों का धन बन गया था सासुमा बोली बहु चोरी की या डाका डाला बता इतना पैसा कहां से लाई तो बहु ने आकर देखा कि वहां तो बहुत सारा धन है तब गूजरी ने कहा सासु जी मैंने तो एक महा तक दूद और दही से पीपल की पत्तवारी को सीचा था मैंने उनसे धन मांगा तो उन्होंने मुझे पत्थर डंडे और पान के पत्ते ले जाने के लिए कहा जो मैंने लाकर गुल्लक में रख दिये थे वही सब ये हीरे मोती बन गए हैं तब सासु मा ने कहा कि अब की बार मैं भी पत्तवारी सीचूंगी अगली बार जब कार्तिक महा आया तो सासु तूद दही बेच आती और हांडी धोकर पीपल पत्तवारी पर चड़ा देती बहु से कहती कि तू मेरे से पैसे का हिसाब मांग तब बहु ने कहा कि क्या बात कर रही हो मा जी आप इतनी बड़ी हो मैं आपसे हिसाब मांगती कोई अच्छी लगूंगी तब सास बोली नहीं जैसा मैं कह रही हूँ वैसा ही कर तू मुझसे हिसाब मांग तो बहु ने सास से दूद दही का हिसाब मांगा तो सासु जी पीपल पतवारी पर जाकर धरना देकर बैठ गए पीपल देवता फिर प्रकट हुए और उन्होंने सासु मां से पूछा अरी माई यहां क्यों बैठी है? तो उसने कहा मैंने अपना दूद दही तुम पर पूरे महा चड़ा दिया अब घर जाओंगी तो मेरी बहु मुझसे हिसाब मांगेगी तो मैं उसे क्या दूँगी? तो पीपल देवता ने कहा जैसे तेरी बहु डंडे, पत्ते और पान यह सब ले गई थी तुम भी वैसे ही ले जाओ और जाकर गुल्लक में रख देना सासु ने भी ऐसा ही किया उसने बहुत सारे डंडे, पत्ते और पान, भाटे आदी अपनी हांडी में रख लिये और घर जाकर उनको गुल्लक में रख दिया जब बहु ने कहा, माता जी करलाई है साब तो उसने कहा, हाँ करलाई, जो भी मिला सब गुल्लक में रख दिया है तु खोल कर देख ले बहु ने गुल्लक को खोल कर देखा, तो उसमें कीडे मकौडे चल रहे थे गूजरी चिल्लाई और सासु से कहा ये सब क्या है तो सास देखकर बोली कि पीपल पतवारी ने मेरे साथ दुहाद किया है तुझे तो अन्य और धन दिया और मुझे कीडे मकॉडे दिये तब वे सब बोले बहु तो सत से सीचती थी और सासु जी धन की भूग से सीचती थी इसलिए हे पतवारी माता जैसे तुने बहु को दिया ऐसे सब को देना और जैसा सासु जी को दिया वैसा किसी को मत देना सब का भला गरना आज हम सुनेंगे राम कथा की महिमा भगवान श्री राम्न और लक्ष्मन माता सीता के साथ पिता दश्रत की आज्या पालन के लिए पन्वास को चल दिये रास्ते में सारे तीर्थ, गंगा, यमुना, गौमती आधी में तरपन किया वन ने फल फूल कंद मूल खाकर जीवन यापन कर रहे थे कार्तिक मास एकंग को राम जी की आज्या से लक्ष्मन जी कंद मूल फल तोड़ कर लाए और सीता जी के आगे रख दिये सीता जी ने उनकी चार पतले बनाई लक्ष्मन जी पूशने लगे माता आपने चार पतले किसके लिए बनाई हैं सीता माता बोली एक पतल राम जी की एक पतल लक्ष्मन जी की एक पतल गव माता की और एक पतल मेरी राम और लक्ष्मन जी ने अपनी अपनी पतले उठा ली और एक गव माता के आगे रखती सीता माता ने अपनी पतल नहीं उठाई और नहीं गव माता ने राम जी ने सीता जी से पूछा आपने फलाहर क्यों नहीं किया तब सीता जी ने कहा मेरा तो राम कथा कहने का नियम है राम कथा कहने से पहले में फलाहर नहीं करूंगी तब राम जी ने कहा राम कथा मुझे सुना दो सीता जी बोली आप तो मेरे पतिदेव हैं आपको राम कथा कैसे सुनाओंगी लक्षमन जी ने कहा माता आप मुझे राम कथा सुना दो सीता जी बोली आप तो मेरे देवर हैं औरतों की बाते औरते ही जानती हैं तब लक्षमन जी सोचने लगे कि वन्य औरते कहां से आएंगी तब लक्षमन जी ने धर्ती पर एक मारा नगरी बसा दी उस नगरी में सभी चीज़ें जैसे महल, मालिया, कपड़ा, बर्तन, काम करने की सभी चीज़े सोने की थी उस नगरी का नाम सोने की नगरी रख दिया कोई भी रेक्पी गरीब नहीं था, राजा से लेकर सफाई करने वाले तक गर्व में पागल थे, सीता जी कुए पर गई, वहाँ पनहारिया पानी भरने आई थी, उनका मटका, जालर, इंडनी, सब चीजे सोने की थी, सीता जी कुए पर बैठी औरतों से राम राम बोली, पर किसी ने भी राम राम का जवाब नहीं दिया, क्योंकि वे सब तो गर्व में डूबी हुई थी, थोड़ी देर में एक दावडी आई, सीता जी ने उसे भी राम राम कहा, और बोली तुम मेरी राम कथा सुन लो, डावडी बोली, आपकी राम कथा मैं नहीं सुनती, मैं तो अपने घर को जा रही हूँ, सीता जी बोली, मेरी राम लक्ष्मन भूके हैं, डावडी बोली, कौन से राम लक्ष्मन, मैं तो घर को जा रही हूँ, मुझे मेरी मा बुला रही है, इतना कहे कर डावडी अपने धर को चल दी सीता जी को उस पर बड़ा क्रोधाया पूरी सोने की नगरी पीतल की हो गई दावडी की माने पूछा जेवर मटका इंडिनी सब खोटा कहां से कर लाई दावडी ने कहा मुझे नहीं पता मैं तो जो पहने हुए थी वही लेकर आई हूँ पर कुए पे एक बहु जिससे उसने कुछ टोटका कर दिया होगा तो पता नहीं मुझे मा बोली जाओ और उसकी रामकथा सुनाओ वो तपस्विनी नहीं है वो तो सीता जी है वापस जाओ अपने घर में रिध्धी सिद्धी हो जाएगी अपनी तो पूरी नगरी ही पीतल की हो गई है दावडी जिससे बोली मैं तो वापिस नहीं जाऊंगी इतने में बेटे की बहु वहां आ गई उसने कहा आपकी आग्या हो तो मैं सीता जी के दर्शन कराऊंगा और रामकथा भी सुनाओंगी सासु बोली जा बेटी सीता जी की रामकथा सुन कर आना गेहना कपड़ा सब पीपल का ह पहन जा, बहु कुई पर जाकर बैठ गई, खाली मिटका पानी से भरती और फिर खाली कर देती, यह देखकर सीटा जी बोले, तुम्हारे घर में कोई काम नहीं है क्या, बहु बोली माता मैं तो सारा काम निपता कर आई हूँ, तब सीटा जी बोली तूने मुझे माता कहा है, ये सुनकर मेरा मन हर्शित हो रहा है अगर समय हो तो मेरी रामकता सुन लो बहु बोली हा माता आप रामकता सुनाईए आपकी रामकता सुनकर ही मैं घर को जाऊंगी सीता जी ने कहा तुने मेरी इज़त रखी भगवान तेरी इज़त रखेंगे हमारी मृत्यू लोग में तुने सहायता की है भगवान तेरी स्वर्ग लोग में सहायता करेंगे सीता माता ने रामकता कहने शुरू कर दी और बहु रामकता सुनने लगी आओ राम बैठो राम जल भर जारी लाई राम कीकर कीदा तुन लाई राम खंडा पानी भर लाई राम सै परिवार पधारो राम जुगला टोपी पहनो राम कढा कलंगी पहनो राम माखन मिश्री लाई राम माखन मिश्री खाओ राम सर्ण सिंगासन लाई राम सर्ण सिंगासन बैठो राम जालर टिकोरा लाई राम जालर टिकोरा बजाऊं राम, शंक द्वनी लाई राम जुक जुक पाम लागूं राम, निरखता रोमन मोहे राम शरण अपनी लेलो राम, दूद कटोरा लाई राम सीता चरंद बाए राम, सुख वर सेज सो राम जालर पंखा धोलो राम, हमे राम, तुम हे राम रोम रोम में बसो श्री राम, घट घट में भी राजो श्री राम मुख में तुलसी बोलो राम, खाली बैटे करे क्या काम जब बोलो जब राम ही राम, बोलो पंची राम ही राम पूर्ण होए सब के काम, मेवा चरंजी लाई राम रुच रुच भोग लगाओ राम, खटा मीठा चक्खो राम चर्खा पर खो लाई राम, चर्खा पर खो चक्खो राम जो भाए सोले लो राम, मन में धोका न रखना राम राम कथा पूर्ण हुई, तब सीता जी बोली, तुमने हमारी राम कथा सुनी हमारी सहयता की तुमने हमारे भूगी राम लक्षमन को खाना खिलवाया भगवान तुमको सातो स्वर्ग का सुख देगा सीता माता का आशिरवाद ले बहु अपने घर को जाने लगी तो सीता जी ने अपने गले का हार उतार कर बहु को पहना दिया बहु अपने घार जाकर सासु जी से बोली मेरा मटका सिर से उतारो सासु जी बोली है बेटी हीरा पन्ना का गहना कपड़ा और मटका और सिर का जालर इंडनी हीरा से जहे मिला रहे हैं ये सारी चीज़े तो कहां से लाई राजा जी सुनेंगे तो डंड देंगे बहु बोली मैं तो सीता जी से उनकी रामकथा सुनकर आ रही हूँ उन्हीं की किरपा से यह सब कुछ मुझे मिला है सासु बोली ठीक है रोज तुम रामकथा सुनकर आया करो बहु रोज सीता जी के पास जाकर रामकथा सुनने लगी सुनते सुनते एक वर्ष पीत गया तब बहु ने कहा माता कहानी का उद्यापन बताओ सीतर जी बोली साथ लड्डू एक मारियन लेना और उसके साथ भाग करना एक भाग मंदिर में चड़ाना मंदिर बनाने के जितना फल मिलेगा एक भाग तलाप में चड़ाने से तलाप खुदवाने जितना धर्म होगा एक भाग भागवत पर चड़ाना उससे भागवत सुनने का फल मिलेगा एक भाग तुलसी पर चड़ाने से तुलसी की शादी करने जितना फल मिलेगा एक भाग क्वारी कन्या को देने से कन्यादान करने का फल मिलेगा एक भाग ब्राम्मन को देने से ब्राम्मन को खाना खिलाने जितना फल मिलेगा और एक अंतिम भाग सूर्य भगवान को चड़ाना उससे 33 करोर देवी देवताओं को भोग लगाने जितना फल मिलेगा बहु जल्दी जल्दी घर आ गई साथ लड्डू और एक नारियल लाई उसमें उसके साथ बराबर भाग किये एक भाग मंदिर में, एक भाग तलाब में, एक भाग बागवत में, एक तोसी में, एक कन्या को, एक ब्राम्मन को और एक सूर्य भगवान को चड़ा दिया सूर्य भगवान को चड़ाने से 23 करोर देवी देवताओं ने भोग लगा लिया अब बहु फिर सीता जी के पास आई और बोली माता मैंने सबका उद्यापन कर दिया है सीता जी बोली अच्छा बहु अब बैठ जाओ साथ दिनों बाद वैकुंत धाम से विमान आएगा सो साथ दिनों के बाद वैकुंट धाम से विमान रिमजिम रिमजिम करता हुआ आया बहु बोली सासु जी विमान आया है आप भी चलो सासु जी बोली बहु मैं अकेली कैसे जाओं अपने सासु जी को भी ले चल अपनी माता पिता को भी ले लो भाई, बंदू, कुटुंब, कबीलों को सभी को ले लो अड़ोसी पड़ोसियों को भी लो बहु ने सब को विमान में बिठा लिया विमान फिर भी खाली रहा इतनी में नंद्रानी आई और बोली भाबी मुझे भी विमान में बिठालो माता ने देखा विमान में जगे ही नहीं है बहु सीता जी से बोली माता हमारी नंद को भी बिठाओ सीता जी बोली तुमारी नंद गमंड से भरी हुई है और हमारा विमान कच्छे धागे से बना हुआ है वह तूट जाएगा नंद बोली भाबी मैं यहां अकेली कैसे रहूंगी मुझे सांप बिच्छू खा जाएंगे भाबी बोली अपनी करनी आप ही भोगो हम अपनी करनी से सीता माता के साथ जा रहे हैं इतने में बहू अपने पती के साथ विमान में विराजपान हो गई यह देखकर नगर के सभी लोग इखटे हो गए और पूशने लगे बहू तुमने ऐसा कौन सा धर्म का कार्य किया जो सब लोग सीता जी के साथ विमान में बैठकर वेकुंट धाम जा रहे हो आपने रमायन का पाठ किया गीता का पाठ किया या कोई और अखंड पुन्न किया है जिससे स्वर्ग से विमान लेने आया है बहू बोली मैंने तो केवल सीता माता से रामकता सुनी थी और उसका उद्यापन किया था नगरी के लोग कहने लगे पहू हमें भी रामकथा सुनाओ। बहू ने सब को रामकथा सुनाई। रामकथा संपूर्ण होते ही पूरी नगरी सोने की हो गई। सभी देवी देथता सीधा माता की जैजैकार करने लगे। इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुचा कर तर्मलाब प्राप्त कर सकें।